आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solutions पाओ। Download now.
Why is fish meat considered advantageous than meat of other animals? पूछा गया है कि fish meat को ज़्यादा एडवांटेजियस क्यों माना जाता है मीट से। तो बेसिकली क्या होता है कि फिश को अगर कंसिडर करें तो फिश में हाई अमाउंट ऑफ प्रोटीन पाया जाता है और ये अमाउंट ऑफ प्रोटीन जो है वो मीट में नहीं पाया जाता है। अप्रॉक्सीमेटली हम 13 टू 50% ऑफ प्रोटीन जो है वो फिश से गैदर करते हैं रैदर देन अदर फूड। और साथ ही नेक्स्ट पॉइंट क्या होता है कि यहाँ पे फैट्स जो होते हैं वो बहुत लेस होते हैं या फिर बहुत लो होते हैं, जिसकी वजह से इनका कंजम्पशन बहुत ज़्यादा सही होता है for any kind of patient also. Next है कि फिशेस में अगर देखा जाए तो यहाँ पे न्यूट्रिशनल वैल्यू जो है ये बहुत हाई होता है। जैसे कि फिशेस में हम कह सकते हैं विटामिन ए, विटामिन डी और साथ में ओमेगा जो है ये भी पाया जाता है। और ये सारी चीज़ पाए जाने की वजह से क्या होता है कि फिशेस का एडवांटेज जो है वो मीट से ज़्यादा होता है, क्योंकि इतने सारे, अ, जो प्रोडक्ट्स हैं वो मीट के फ्लेश में नहीं पाए जाते हैं। नेक्स्ट होता है कि फिश जो है वो इजी होता है टू डाइजेस्ट और इनमें कोई प्रॉब्लम नहीं होता है विद द डाइजेशन, क्योंकि यहाँ पे सारे अमाउंट जो है वो एकदम स्केलर अमाउंट में रहते हैं और इनको, अ, हम कह सकते हैं कि मल्टीप्लाई करना या फिर हम कह सकते हैं कि इनका कंजम्पशन जो है वो एकदम से हार्म नहीं करता है। तो इसी सब के वजह से बोला जाता है कि फिश का मीट जो है या फिर कंसिडर किया जाता है कि फिश का जो मीट होता है वो बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होता है और बहुत ज़्यादा एडवांटेज होता है than the meat of other animals.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।